अकीरा, पानी की सतह पर नहीं जाना, वहाँ इंसान रहते हैं। अकीरा अकीरा अकीरा! छोटू अपनी माँ से हाथ छुड़ाकर नदी के पानी में छपाक करने आ ही रहा था। अकीरा लहराती हुई थोड़ा ऊपर आती है, तभी उसे सतह पर आती सूरज की रोशनी दिखाई देती है। ऊपर के लोग कितने लकी हैं, जो जब चाहे सूरज को देख सकते हैं ना। पर अगर मैं भी थोड़ा ऊपर जाकर चुपके से बाहर झांक लूं तो माँ को पता थोड़ी ही चलेगा। अकीरा लहराती सतह पर जाने लगती है और उसी समय छोटू अपना पाँव पानी में डालकर बैठ जाता है। छोटू का पाँव अकीरा से टकराने वाला ही होता है, पर वो पानी में जलपरी की परछाई देख लेता है और वो घबराकर खड़ा हो जाता है।
माँ माँ, पानी में कुछ है।
अकीरा का बदन धूप में चमक रहा था। उसकी रंगीली पूंछ इतनी सुंदर लग रही थी जैसे समुद्र में रंग बिखेर दिए हों। अकीरा छोटू की चीख सुनकर घबरा गई और फटाफट भागने लगी, पर छोटू ने उठकर अकीरा को जाते हुए देख लिया था।
वाह Jalpari! माँ माँ, पानी में जलपरी है, जलपरी!
<laughs> और मेरा बेटा जलपरा है ना, है ना? कितनी बार कहा है ये अपनी टीवी सीरियल्स की kahaniyan मुझे मत सुनाया कर। जलपरी बलपरी कुछ नहीं होती है। चल घर चल, अब गणित पढ़ाऊंगी ना तब तो तुझे परियां भी दिखने लगेंगी। हाँ। और छोटू की माँ ने छोटू की बात नहीं मानी। अकीरा घबराकर जोर से भागते हुए पानी में कहीं भटक जाती है। चारों ओर अकीरा के रोने की सिसकियां गूंज रही थी। गणपत मछुआरा घर से निकलता हुआ अपना गमछा उठाकर कांधे पर रख रहा था कि तभी उसमें ढेर सारी धूल निकलती है।
हम्म, एक तौलिया भी साफ नहीं मिलता घर में। अब इसमें इतनी धूल कैसे आ गई सागर की अम्मा?
सुरीली भागी भागी आती है। गणपत काफी खड़ूस था तो सब उसके गुस्से से डरते थे। वो वो जी वो सागर की किताबें साफ कर रही थी ना, तो शायद गलती से उसके गमछे से ही पोंछ दिया।
किताबें? वो सरकारी नौकरी वाली बकवास किताबें। अरे उसको कितनी बार कह दिया कि मेरे धंधे में हाथ बैठाए, उस नौकरी से ज्यादा तो मेरे साथ कमा लेगा। ये सरकारी नौकरी वगैरह हमारे भाग में है क्या? क्यों नहीं है भाग में बाबा? मुझे पढ़ने तो दो। पढ़ने की उम्र गई तेरी, अब चल मेरे साथ काम और धंधे पर लग। चल चल जल्दी।
गणपत सागर का कान पकड़कर उसे जबरदस्ती अपनी नाव पर ले जाता है।
भीमा, नाव को आज पानी के बीच में ले जा। सुना है कि वहाँ बड़ी मछलियाँ मिलती हैं।
और गणपत का नौकर भीमा, जिसका नाम भीमा तो था पर लगता एकदम मच्छर जैसा था, लेकिन भीमा था बड़ा हिम्मती और गबरू किस्म का।
जी मालिक, इब ले जाऊँ सु नाव ने पानी के बीच में।
और भीमा सरपट नाव बीच में ले जाता है।
सुन लड़के, ध्यान से देख, तुझे इसी धंधे को आगे बढ़ाना है। मेरी तो वैसे भी कमर अब झुक गई है। मन लगाकर काम करेगा तो महीने के दस हज़ार भी कमा सकता है, समझा?
और तभी गणपत का जाल पानी में बिछ जाता है। अकीरा इस बात से बेखबर थी कि पानी में जाल बिछा हुआ है। वो तो अपने घर का रास्ता ढूंढना चाह रही थी कि तभी अचानक गणपत को जाल में कुछ भारी भारी महसूस होता है।
रे मालिक, कोई बड़ी मछली फंस गई लाग रही से। बोलो तो खींच के दूँ कि मछली ने धोबी पछाड़।
ये सुन सागर को भीमा का शरीर और उसकी बड़ी बातें सुनकर हँसी आ गई।
तुम तो खुद धोबी की पछाड़ जितने हो भीमा, तुम क्या पछाड़ोगे किसी को? <laughs> तुम भी ना बहुत फनी हो। ए, फन्नी के फनफने नाग, हाथ पाँव चला और तू जाल खींच कर दिखा मुझे। कौन? मैं? पर मैं कैसे बाबा? मुझसे जीव हत्या नहीं होगी। जीव हत्या नहीं होगी। तो बेटा, खेत में हल जोत ले। अरे, ये हमारा पुश्तैनी काम है। मछुआरे मछली नहीं पकड़ेंगे तो खाएँगे क्या? चल, बाहर खींच जाल अब।
और सागर जैसे ही कांपते हाथों से जाल खींचता है, अकीरा डर जाती है। अकीरा जाल को दूसरी ओर खींचने लगती है, जिससे सागर को वह बहुत भारी लगता है।
बापू, ये तो बहुत भारी लग रहा है।
रे मालिक, मछली की जगह कोई मगरमच्छ फंस गया के? अरे सागर बेटा, तू हट, मना खींचने दे।
और भीमा अपनी मरीली सी बाजुओं को टाइट करके ज़ोर से जाल खींचने की कोशिश लगाता है और तभी अकीरा फिर से ज़ोर लगाती है। तो भीमा झटके से पानी में ही छपाक गिर जाता है। सागर हंसता है, पर बापू के डर से खुद जाल खींचता है। अकीरा भी ज़ोर लगाकर थक गई थी। सागर जाल नाव पर ले आता है। पत्तों और पानी के कचरे की वजह से उसे दिखाई नहीं दे रहा था कि जाल में क्या है। गणपत का ध्यान पानी में गिरे भीमा को निकालने पर था और सागर जैसे ही जाल करीब लाता है, उसका हाथ अकीरा के चेहरे पर गिरता है, जो कि पत्तियों से ढका था। अकीरा सागर का धुंधलाता चेहरा देख सहम गई थी। सागर भी उसका पूरा चेहरा हाथ से स्पर्श करता है, जो कि इतना हसीन था कि छूने मात्र से सागर को जोरदार झटका लगता है और वह जाल उसके हाथ से छूट जाता है। वह देखता है कि कोई लड़की उछलकर पानी के अंदर चली गई थी। ये देख सागर कुछ समझ नहीं सका। सागर चाहता तो जाल फिर से खींच सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। वह जैसे ही पलटता है, पीछे खड़े गणपत और भीमा उसे घूर रहे थे।
मछली छोड़ दी तूने, हाँ? इसीलिए लाया था क्या मैं तुझे नालायक? किसी काम का नहीं है तू, अनाज का नासी।
गणपत सागर को मारने लगता है।
अरे मालिक, इसके जान लोगे बालक की, जान दो इसने।
हाथ छोड़ दिया जाल, नहीं कर सकता किसी जीव की हत्या इन हाथों से। आपको पैसा चाहिए ना? मैं ला दिया करूँगा पैसा, हर महीने दस हज़ार। अब मुझे बख्श दो बापू।
सागर उदास होकर वहाँ से चला जाता है। उधर अकीरा हाफती हुई जैसे तैसे अपने घर पहुँचती है, जो पानी के एकदम नीचे बसा हुआ था। वह जाकर अपनी माँ मरियम के गले लगती है। तुम में से इंसानों की गंध आ रही है अकीरा, सब ठीक है ना? हाँ माँ, सब ठीक है, लेकिन अब मैं तुमसे कभी दूर नहीं जाऊँगी। जाना भी मत अकीरा, ये इंसानी दुनिया जितनी रंगीन है उतनी ही काली भी है।
और हम जलपरियों को तो शाप भी मिला है ना कि जलपरी रूप में अगर किसी इंसान ने हमको स्पर्श किया तो हमारा शरीर पत्थर का बन जाएगा। तभी अकीरा को नाव में उस लड़के का हाथ फेरना याद आता है और वह डर जाती है। जल देवता का लाख लाख शुक्र है कि आज उस जाल की आड़ ने मुझे बचा दिया और मुझे किसी इंसान ने नहीं छुआ, वरना मैं अभी पत्थर की मूर्त बनकर रह जाती। तभी अकीरा की दोस्त ईना मीना आकर यह सब देखकर खूब हंसती हैं। मीना यार, ये अकीरा कभी बड़ी होगी या नहीं? मुझे तो नहीं लगता। जब देखो घबराकर माँ माँ करती हुई रानी मरियम की गोद में आकर छिप जाती है। क्या बात कर रही हो दोनों, मुझे भी बताओ ना। यही कि तू है तो जलपरी की रानी की बेटी, पर तुझ में रानी की बेटी का एक भी लक्षण क्यों नहीं है? अकीरा, कहीं तुझे तेरे बाबा इंसानी दुनिया के किनारे से तो नहीं उठाकर लाए थे? <laughs> मुझे भी यही लगता है कि ये कोई अनाथ थी और फिर यहाँ उठा लाए, तभी इसकी पूंछ हमसे अलग रंग की है। अकीरा को ईना मीना की बात का बुरा लगता है। वह तो उन्हें दोस्त मानती थी, मगर ईना मीना उसके रंग रूप से जला करती थी। बेचारी अकीरा। तुम लोग ऐसे क्यों बोल रही हो? मैं तो तुम्हारी दोस्त हूँ ना, ईना मीना। तो फिर जो हम करते हैं वो करके दिखा, तब मानो कि तो हम जैसी है। क, क्या करना होगा? जलपरी लैंड में हर साल एक बड़ा फेस्टिवल आता है ना, उसकी प्रथा तो तुझे पता ही होगी। क, कौन सी प्रथा? डर मत, बहुत आसान है। मैं और ईना तो चुटकी बजाकर ही कर लेते हैं। बस कुछ जलपरियों को इंसानी भेष लेकर इंसानों के बीच जाना होगा और कुछ घंटे बिताकर लौटना होगा। हाँ, बस इसी बीच किसी को पता ना चले कि तुम जलपरी हो, वरना ये इंसान तुमको जाल में पकड़कर फिर फिर क्या मीना? अरे जाल में डालकर पत्थर मारते हैं, लात घुसे मारते हैं और फिर सीख में डालकर गरम तेल में तलकर पकौड़े भी बनाकर खा जाते हैं। अकीरा डर जाती है, मगर उसे साबित करना था कि वह किसी जलपरी से कम नहीं और अपनी माँ की बेटी है, इसलिए वो मान जाती है। अरे तो चिंता मत कर, हम तो होंगे ही ना तेरे साथ। मेरे और मीना के तो वहाँ दोस्त भी बन गए हैं। अकीरा खुश होकर वहाँ जाने की तैयारी करती है। नहीं नहीं नहीं, तुमको कहीं नहीं जाना। बस मैंने मना कर दिया ना तो बहस नहीं। बच्ची तुम बहुत सीधी हो, मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं करूंगी। अकीरा उदास होकर वहां से चली जाती है। माँ, मैं साबित तो करके ही रहूंगी, चाहे वहां मुझे तुमसे छिपकर ही क्यों न जाना पड़ जाए। उधर सागर अकेले में बैठकर सोच रहा था कि कैसे अपने बाप को पैसे देकर उन्हें शांत करेगा, पर उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तभी वह देखता है कि एक व्यापारी जाते हुए जेब से कुछ पैसे गिरा देता है और वह नजर बचाकर उन्हें उठा लेता है।
हे भगवान, माफ करना, पर मैंने सुना है कि अमीरों का जरा सा पैसा लेने से पाप नहीं लगता है। मैं किसी गरीब का पेट थोड़ी ही काट रहा हूँ।
और सागर अमीरों के थोड़े थोड़े पैसे झेपने लगा। कुछ ही दिन में उसके पास चार हजार रुपए हो गए थे। वह गणपत के पास जाकर उसे पैसे देता है।
इतने पैसे, पर कैसे?
मालिक, मेरे ख्याल से इसके हाथ वेल मछली लगी लगती है।
जब ही उसने बेच लिया इतने पैसे।
चुप कर भीमा, खुद तू केचुए सा है पर बकवास बड़ी बड़ी करेगा। पैसे कहाँ से आए इससे आपको क्या? आप रखो ना, और मुझसे कभी जीप पकड़ने की बात मत करना। और सुनो, हज़ार रुपए ले रहा हूँ, वो जो मेला लगेगा उसमें मेरी एक दुकान खोलने के लिए।
सुरीली ये बात जानकर खुश होती है और गणपत भी ज़्यादा कुछ नहीं बोलता। मेले का समय आता है और सब तैयारियों में जुट जाते हैं। उधर ईना मीना पृथ्वी पर आने की तैयारी के लिए सेनापति jalpari के पास जाते हैं। तभी पीछे से अकीरा शॉल ओढ़कर आती है। <laughs> ए, डरपोक तो छिपकर आई है क्या? नहीं तो वो तो मेरी माँ को मेरी चिंता है तो बस शॉल दे दी। क्या पता बाहर कितनी ठंड हो। गर्मियों में ठंड? <laughs> तुझे तो कुछ भी नहीं पता चक्रम। ये तुम तीनों का जादुई बटन है, इसी के ज़रिए तुम वापस jalpari लैंड में लौट सकोगी, तो इसे संभाल कर रखना। और ये लो शरबत पी लो, इससे तुम jalpari से इंसान बन सकोगी। क- कब तक? कुछ महीने तक तुम इंसान बनी रह सकती हो। और तीनों जलपरियाँ शरबत पीकर इंसान बनकर धरती पर आ जाती हैं। यार मीना, ये तो इंसान बनकर भी कितनी सुंदर लग रही है। मुझे इसको इतना सुंदर देखकर अच्छा नहीं लगता यार। इसके रूप की वजह से हमारे यहाँ कोई लड़का हमको देखता भी नहीं है। तो चिंता मत कर, मैंने कुछ इलाज सोचा है। और तभी अकीरा सामने लगा रंग बिरंगा मेला देखती है और दोनों दोस्त का हाथ पकड़कर हँसते हुए उस ओर भागती हैं। उसी मेले में सागर ने अपने आईने की दुकान लगा रखी थी। तरह तरह के आईनों के बीच वह आने वाले अमीरों के पास से थोड़ा थोड़ा पैसा चुरा लेता। अकीरा मेले में तरह तरह की झूले झूलने जगती है तो सब जलेबी चाट पकौड़े भी खाते हैं। बहुत मजा कर रही थी तीनों दोस्त। तब अकीरा को आईने की दुकान दिखती है और अकीरा सागर की ओर बढ़ने लगती है। सागर मजे से काम में लगा था। हेलो, कैसे हैं आप? सागर इतनी मीठी आवाज़ देखकर तुरंत सामने देखता है। दोनों की नज़र मिलती है। सागर अकीरा को देखते ही रह जाता है। गूँगे हो? चलो कोई ना, आईना दिखा दो।
आईना तो कोई मुझे दिखा दो, तुम कोई परी हो क्या?
क्या बड़बड़ा रही हो? आईना दिखाओ या जाऊँ? और अकीरा मुड़ती है तो सागर उसकी कलाई थाम लेता है। अकीरा सागर के सामने खड़ी होकर उससे बात कर रही थी और वह अकीरा का रूप देखकर हैरान था।
ऐसा रूप इंसान में तो नहीं हो सकता, क्या तुम कोई हूर हो?
<laughs> अरे बाबा, ले लूँगी, मैं वैसे भी खरीद लूँगी। तुम ये सब बोलकर मुझे पटाओ मत, मुझे वैसे भी आईनों का शौक है।
और आईने को तुम्हें देखने का।
अकीरा सागर की बात सुनकर शर्मा जाती है। ईना मीना दूर खड़ी अकीरा को सागर की दुकान पर देख रही थी। तभी वो देखती है कि मेले में खड़े सब आदमी लोग केवल अकीरा को ही देख रहे थे। देख तो ईना, कैसे सब हमेशा ऐसे ही देखते रहते हैं, कभी कोई हमारी तरफ़ देखता ही नहीं है। ऐसे कैसे नहीं देखेगा कोई हमारी ओर। चल उस फूल की दुकान पर जाते हैं। ए फूल वाले, कोई मुझ जैसा फूल तो दिखाओ जरा।
दिखा रहा हूँ बहन जी, दिखा रहा हूँ। बोनी का टाइम है, सब दिखाऊँगा, रुको तो।
बोनी नहीं, मैं हूँ ईना और ये है मीना, और हम तुमको बहन जी नज़र आ रहे हैं। इतनी हॉट लड़कियों को तुम बहन जी कहते हो, लगता है तुम अंधे हो। चलो फूल दिखाओ आप।
अभी दिखाया मैडम, एकदम वैसा जो आपको सूट करे।
और फूल वाला कैक्टस का गमला उनको देता है।
ये लो, जैसी तुम दोनों हो यही तुमको सूट करता है। <laughs> बड़ी आई मुझे बताने वाली। उस गुलाब को छोड़ मैं क्या तुम दोनों की ओर देखूँगा?
और फूल वाला अकीरा की ओर इशारा करता है। ये देख ईना मीना और अधिक जलती हैं। यार मीना, अगर यही रहा तो हम अकीरा की वजह से गुमनाम हो जाएँगे। इतना हल्दी चंदन और mermaid लैंड का जादुई लेप लगाने के बाद भी हम अकीरा के जितने सुंदर क्यों नहीं लगते हैं? तू सही कह रही है ईना, जब तक ये सबको नज़र आएगी तब तक कोई हमारी ओर देखेगा तक नहीं, वो भी नहीं। क्यों ना ऐसा हो कि अकीरा खुद ही हमारे रास्ते से हट जाए? मगर ये कैसे होगा? और ईना शैतानी हँसी हंसकर अकीरा के कपड़ों में लटकी उस थैली को देखती है जिसमें जादुई बटन रखा था। एक बात बता, जलपरी की दुनिया में लौटने के लिए क्या ज़रूरी है? तैरना आना। बस तेरे इस गधे दिमाग की वजह से हमारी मार्केट में इज़्ज़त नहीं है। अरे उसके लिए वो जादुई बटन ज़रूरी है जिसके होने से फिर हम अपनी दुनिया में लौट सकते हैं। अब जब अकीरा के पास वो बटन ही नहीं रहेगा तो वापस कैसे जाएगी? <laughs> पर एक मिनट, रानी को अगर पता चल गया तो हमारी शामत आ जानी है और यहाँ अकीरा को छोड़ना कहीं उसके लिए मुश्किल बन गया तो? वो कोई छोटी बच्ची नहीं है मीना, और रानी साहिबा कब तक उसके मुँह में दूध की बोतल दिए रखेंगी? थोड़ा बाहर की दुनिया में निकलेगी तभी तो जानेगी कि जीते कैसे हैं। चल चल, अब ज़्यादा सोच मत। और ईना मीना खुश होकर एक दूसरे को ताली मारते हैं और फूल वाले से कैक्टस खरीद लेते हैं।
मैडम, आप ये बड़ा गोल आईना लीजिए, इसमें आप ऊपर से नीचे तक हसीन नज़र आओगी।
मगर मुझे तो हाथ में पकड़ने वाला आईना चाहिए, शायद आपके पास होगा नहीं। कोई बात नहीं, मैं कहीं और देख लेती हूँ। ये सुन सागर अकीरा को जाता देख बेचैन हो गया। वह अकीरा को जाता देख रोकने ही वाला था कि तभी उससे उसका बाप गणपत और मामा नज़र आ गए।
क्या चल रहा है लड़के? अगर दिहाड़ी नहीं पकी हो तो आजा मेरी नाव पर। मछुआरा होकर इस काम से कैसी शर्म।
और तभी सागर चिढ़कर अपने गले में से पैसे निकालकर अपने बाप की मुट्ठी में दे देता है।
बोला ना, मैं जीव हत्या का पाप मेरे सिर कभी नहीं लूँगा। तुमको पैसे चाहिए ना तो लो, ये ले जाओ और जाओ यहाँ से। मेरे धंधे में अपनी नाव मत अड़ाओ।
सागर गणपत से बात कर ही रहा था तभी अकीरा पलटकर गणपत का चेहरा देखती है और डर जाती है। वह डरकर पास के टेंट के पीछे जाकर छिप जाती है। ये ये यहाँ। उधर भीमा पैसे देकर सागर के पास आता है।
बिटवा, तन्ने बैरों से तू बालकपना में मारी गोद में सूसू कर देता से, पर मैं तब भी तन्ने अपनी औलाद सु कम ना समझो कभी। ऊपर से यो मेलो देखकर तो मेरी भी घनी ज़ोर इच्छा होगी कुल्फी खान की, पर खाली जेब को क्या करूँ बेटा?
ठीक है ठीक है, पैसे चाहिए ना तुमको भी, लो तुम भी लो और जाओ यहाँ से। ऐसी शक्ल वाले लोग मेरे ग्राहक देखेंगे तो यहाँ आएँगे ही नहीं।
देखा मालिक, पैसा ही पैसा हो गया, अब तो मौज आ जाएगी।
सुन लड़के, कमाने के साथ साथ अपनी माँ का भी ध्यान रखना। मैं समुद्र के दूसरे हिस्से में मछली पकड़ने जा रहा हूँ, महीने बाद लौटूँगा।
सागर हाथ जोड़ता है और खुश होता है। दोनों जाने लगते हैं।
वाह, मेहरबानी आपकी। जाओ, जैसा मालिक वैसा ही नौकर, लालची।
अकीरा गणपत को जाता देख सांस में सांस लेती है। तभी उसके कंधे पर ज़ोर से एक हाथ आता है और वो घबरा जाती है। हाँ, मैं तो यही की हूँ, मेरे पास कुछ नहीं है। तभी पीछे खड़ी ईना मीना हंसती हैं। तो फिर डर गई डरपोक, और ऐसे चिल्लाएगी तब भी तेरे पास कोई नहीं आएगा। जैसे तेरा हुलिया है ना, इंसानी लोगों को पसंद नहीं आता। हाँ। क्यों, क्या हुआ मेरे हुलिये को? कोई दिक्कत है क्या? क्या मैं इंसान नहीं लग रही? बोलो। नहीं, इंसान ऐसे नहीं रहते। और मीना ईना को आंख मारते हुए अपना हाथ पीछे से निकालकर अकीरा के चेहरे पर लगाते हुए पूरे चेहरे को पोत देती है। अकीरा का चेहरा काली स्याही से पुता हुआ था। आहा, अब लग रही है हमारी अकीरा तो चांद का टुकड़ा, एकदम चमक चांदनी। वो कहते हैं ना छमक छल्लो, और कोई तुमसे तुम्हारा नाम पूछे तो यही बताना, छमक छल्लो। क्यों? अरे यहाँ सबका नाम ऐसा ही होता है, लंबवती, दमवती, छमिया, मनिया, फगुनिया, तो तेरा छमक छल्लो बताना, ओके? हो, अब समझी। तभी सोचूं मैं सबसे अलग क्यों लग रही थी। दोस्तों, अगर तुम ना होती तो मेरा क्या होता। शुक्रिया मेरी सखियों। चल चल मीना, उधर खड़े होकर देखते हैं, मजा आएगा।
अरे मैडम सुनिए, आईना मिल गया?
अकीरा सागर की आवाज सुनकर उसकी दुकान पर जाती है। सागर अकीरा का चेहरा देख हैरान था। अरे तुमने सारे कांच के ढक दिए, मुझे खुद को देखना था। ये क्या धत।
वो मेरे खाना खाने का समय हो गया है ना मैडम। वैसे ये आपका चेहरा
सुंदर लग रही हूँ ना मैं? वो एकदम तुम जैसे लोगों की तरह लग रही हूँ ना? और जानते हो, अब तो मुझे मैडम नहीं, मेरे नाम से भी बुला सकते हो।
हाँ जी मैडम, बताइए आपका नाम।
मैं हूँ छमक छल्लो। ये सुनते ही सागर के मुंह से हंसी निकल गई।
क्या क्या बोला आपने? छमक छल्लो? <laughs> वन भी माय छमक छल्लो।
सागर झूमता हुआ गाने लगता है। अरे वाह, तुम तो मेरे नाम को गाकर नाच भी लेते हो। वैसे तुम हंस क्यों रहे हो? और ये सब छोड़ो, ये बताओ मुझे आवाज क्यों लगाई?
एक मिनट, वो मुझे आपकी पसंद का आईना मिल गया है।
क्या मिल गया? माँ को दिखाऊंगी तो माँ भी मेरी तरह खुश होगी। दिखाओ ना मुझे जल्दी। और अकीरा सागर के काउंटर पर जैसे ही हाथ रखती है तभी वहां रखा उसका मोबाइल जोर से वाइब्रेट करके बजने लगता है। आह, आह, ज्वार भाटा आ रहा है, ज्वार भाटा, सब छिप जाओ।
मैडम एक मिनट रुकिए, आप जमीन पर हैं, यहाँ ज्वार भाटा कहाँ से आएगा?
तो ये कंपन?
ये ये तो मेरा फोन वाइब्रेट कर रहा था। आप भी ना, या तो आप मेरे मजे लेने आ गई हैं या फिर लगता है आप कोई फिल्म का किरदार बनी हुई है। वो क्या नाम होगा आपकी फिल्म का? आ, मैं और मेरी दुनिया संसार से परे। <laughs>
अकीरा को सागर की टेढ़ी मेढ़ी बातों से अधिक चिढ़ होने लगती है। आईना दिखाओगी तुम या फिर मैं चली जाऊं? अब देखेगी आईना और फिर चीखेगी। <laughs> मौके का फायदा उठाकर हम इसका बटन लेकर भाग जाएंगे। ना रहेगा बटन, ना आएगी ये वापस पानी में। <laughs> तब एक और हंसी मजाक का माहौल चल रहा था। तभी पानी के पास एक नाव आकर रुकती है और उसमें से एक बहुत बूढ़ा कन्या और कुबड़ा आदमी निकलता है।
खजाना तो यहीं मिलेगा मुझे।
देखूँ तो कहाँ से शुरू करना है।
तभी नाव से दो छोटे बौने लड़के बंदर की तरह गुलाटी मारकर बाहर आते हैं। बबरू गबरू अपने मालिक शकील के पास आकर खड़े हो जाते हैं।
आपकी सेना तैयार है मालिक, बताओ कहाँ आक्रमण करना है?
तुम दोनों को ये पागल लोग अपनी टांगों तले कुचले, उससे पहले अपना काम कर लो, समझे?
अकीरा बेचारी हर तरफ़ के खतरे से बेखबर थी। तभी सागर उसे आईना थमाता है और वह जैसे ही शीशे में खुद को काली भद्दी शक्ल देखती है तो घबराकर ज़ोर से चीखती है, जिसे सुन सागर भी घबरा जाता है।
आ! तुम इतना तेज क्यों चीख रही हो?
तेज नहीं, ये तो मेरी कम आवाज़ है। आह, आह, ये आईने में कौन चुड़ैल है? बचाओ मुझे।
ये तो तुम खुद ही हो चमक चलो। अब अपना मुँह बंद कर दो, भगवान का वास्ता तुम्हें, प्लीज़।
और जलपरी अकीरा की ऐसी आवाज़ सुनकर पूरे मेले में भगदड़ मच गई थी। शकील भी आगे आ गया था। ईना मीना भी हमला करने को तैयार थी। अचानक अकीरा को धक्का लगता है और अकीरा सागर की बाहों में जा गिरती है। सागर अपनी शर्ट के बाजू को अकीरा के चेहरे पर लगाकर उसका पूरा चेहरा साफ़ करता है और दोनों एक दूसरे की आँखों में देखते रहते हैं और देखते देखते सूरज भी डूब जाता है। ईना मीना मौके का फ़ायदा उठाकर अपना जादुई बटन निकालकर मुट्ठी में दबाती हैं और छपाक कर पानी में कूद जाती हैं। कूदते ही पानी में जलपरी की दुनिया का द्वार खुल जाता है और दोनों इंसान से फिर से जलपरी बनकर mermaid लैंड में प्रवेश द्वार के बाहर आकर खड़ी हो जाती है। दोनों खूब हंस रही थी। कैसे कर रही थी वो? <laughs> खुद को चुड़ैल बोल रही थी। मरियम रानी की बेटी इतना डरपोक होगी किसे पता था? अच्छा सुन, अंदर जाकर तो हम ज़्यादा हंस भी नहीं सकते हैं तो यही मज़े कर जाते हैं ना। <laughs> ईना मीना हाथों में हाथ डालकर अकीरा की बैंड बजाने का जश्न मनाती है और खुश होती हुई गुनगुनाती है। Wanna be my चमक छल्लो हो हो। अकीरा तू तो है उल्लू। <laughs> ये तो आज तक का इंसानी दुनिया का सबसे बेस्ट एक्सपीरियंस था। शकील बबरू और गबरू को अपनी बाहों में उठाकर ज़ोर से समुद्र की ओर भाग रहा था।
भागो मालिक, और तेज भागो। अरे मालिक, मुझे गिरा मत देना, वरना ये पागल लोग तरबूज समझकर मुझको कुचल देंगे।
तीनों नाव में सवार होकर वहाँ से भाग जाते हैं। उधर अकीरा अब भी सागर की बाहों में थी। नारंगी सूरज भी ढलने को था।
माँ बुला रही है।
हाँ बुला रही है। उन्हें तो पता भी नहीं कि मैं कहाँ हूँ।
हाँ तुम्हारी नहीं, मेरी माँ बुला रही है।
अकीरा घबराकर उठती है और दोनों मुस्कुराकर अलग अलग दिशा में जाने लगते हैं। वो रुकते हैं और पलटकर एक दूसरे की ओर देखते हैं।
अगर पूरी दुनिया तुम जैसी हसीन होती तो जीने में क्या बात होती।
तुम अजनबी से हो, पर लगता है जैसे हम पहले कभी मिले हैं। सागर और अकीरा को तो किस्मत ने एक ही घेरे में खड़ा कर दिया था, मगर क्या जो लोग इस घेरे के चारों ओर आग लगाने को तैयार बैठे हैं, वो अकीरा की ज़िंदगी को धुआँ धुआँ करने ही आए हैं? आखिर कौन है ये शकील? और अकीरा गणपत को देखकर क्यों डर गई थी? संध्या ढलकर रात हो चुकी थी। सागर अपनी दुकान समेटने मेले में लौटता है। चारों ओर माहौल सुनसान था, एकदम सुनसान। सागर ये देखकर सहम जाता है।
माँ ने कहा कभी भी डर लगे तो तुम हनुमान जी को याद कर लेना।
ए बजरंग बली, ये रात इतनी डरावनी क्यों लग रही है?
सागर जैसे जैसे कदम आगे बढ़ा रहा था, उसे रोने की सुबकियाँ सुनाई दे रही थी।
सागर बेटा जल्दी सामान पैक कर और भाग यहाँ से। लगता है डायन अपने बेटे के लिए रो रही है जैसे। तुझे अगर देख लिया तो पैक करके ले जाएगी। भाग छोरे, भाग।
और सागर भागता हुआ समुद्र किनारे से गुजरता है, तभी दूर से उसे किनारे पर एक लड़की खड़ी नज़र आती है। वह देखता है कि पानी का उफान तो तेज़ी से किनारे की ओर आ रहा है। ये देख सागर ज़ोर से चिल्लाता है।
अरे मैडम, बावली हो गई हो क्या? इतनी बड़ी धारा नहीं दिख रही। बाहर ले जाएगी आपको। हटो वहाँ से।
सागर अपना सारा सामान वहीं फेंक कर उस ओर दौड़ता है। किनारे पर खड़ी लड़की और कोई नहीं, अकीरा थी। ये मैं पानी के अंदर क्यों नहीं जा पा रही हूँ? ईना मीना दोस्तों, तुम कहाँ हो? मुझे घर जाना है, घर जाना है। और अकीरा फिर से पानी के अंदर जैसे ही पाँव रखती है, वह बर्फ़ बन जाता है और वह अंदर नहीं जा पाती। अकीरा बार बार कोशिश कर रही थी कि तभी सागर आकर पीछे से उसका हाथ पकड़ता है और अकीरा सागर के छूते ही पाती है कि जमा हुआ पानी फिर से नॉर्मल हो गया था। क्या? ये कैसे हुआ? मुझे इसके अंदर जाना है। प्लीज़ जाने दो।
अरे मैडम, बावली मत बनो। ये कोई उम्र नहीं है आत्महत्या करने की। मेरे रहते कूद कर तो दिखाओ पानी में। मैं तो नहीं डूबने दूँगा आपको।
सागर अकीरा का हाथ छोड़ता है और वह जैसे ही पानी में पाँव रखती है, फिर से वह बर्फ़ हो जाता है और सागर अकीरा को कमर से जकड़कर तुरंत किनारे पटक देता है और अपनी बाजुओं से उसकी कलाइयाँ जकड़ लेता है। दोनों के चेहरे एकदम नज़दीक थे। अकीरा अपनी बड़ी बड़ी आँखों से सागर का सामान्य सा चेहरा देख रही थी। तुम तुम तो वही आईने वाले हो ना?
हाँ वही हूँ। बोला था ना, मरने नहीं दूँगा।
अरे छोड़ो मुझे मुझे घर जाना है, मुझे मेरी माँ के पास जाना है।
हाँ तो मैडम घर जाओ ना, मर क्यों रही हो?
मैं तो भूल ही गई थी, मैं एक जलपरी हूँ, ये बात यह नहीं जानता, इसलिए शायद इसे लग रहा है कि मैं डूबने के लिए कूद रही हूँ, फिर मुझे मेरा इंसान होने का ढोंग चालू ही रखना होगा। वो मैं इसलिए कूद रही थी क्योंकि मैं मेरे घर का रास्ता भटक गई हूँ और अब मैं लौट कर कैसे जाऊँ?
लो, इतनी सी बात मैडम, मैं तो पूरी ज़िंदगी का रास्ता भटक गया हूँ, तब भी नहीं जा रहा डूबने। और आप हैं कि घर का रास्ता भटकने पर चली कूदने। उफ, ये सेंसिटिव लड़कियाँ भी ना।
<laughs> तुम भी ना एक आइटम हो। सागर अकीरा बात करते करते बस्ती की ओर बढ़ रहे थे। ऐसी क्या वजह है कि मैं अंदर ही नहीं जा पा रही? द्वार सिपाही ने क्या बोला था? क्या बोला था? क्या बोला था?
ये तुम्हारा जादुई बटन लो और इसी की मदद से तुम अंदर प्रवेश कर पाओगे।
अकीरा तभी अपने कपड़े से लटकी थैली देखती है तो ना ही थैली थी, ना ही बटन। मेरा बटन मेरा बटन, कहाँ गया मेरा बटन?
बटन? कोई अपने किसी बटन के लिए परेशान होता है क्या?
वो बहुत कीमती बटन था, मेरी माँ ने दिया था।
ओ, सोने का लगता है फिर तो।
सोने से भी कीमती था सागर।
किसी बड़े दर्जी से सिलाए होंगे कपड़े, तभी महँगा बटन लगाया होगा। हमारे बापूजी तो छाजूमल टेलर के यहाँ से पुराने चार कपड़ों को जुड़वाकर पैंट सिलवाते हैं, जिसमें भी माँ नाड़ा डाल देती है। कहते हैं कि बटन बंद करने में जो टाइम बचेगा, उतने में तू मछलियाँ पकड़ना सीख जाएगा।
<laughs> तुम और तुम्हारी बातें सागर। अकीरा हंसने में मग्न होकर अपनी चिंता भूल चुकी थी। शकील बबरू और गबरू को लेकर अपने खंडर में पहुँचता है।
अरे मूर्खो, कैसे चेले हो? इतना अंधेरा क्या अपनी मैया का मुँह छिपाने के लिए कर रखा है?
मालिक, मैया मेरी गबरू के डैडी के साथ भाग गई थी। अब मुँह तो मैं छिपाऊँगा ना। रो मत भाई, रो मत।
चुप दोनों के दोनों, जो सामान लाए हैं, वो एक थाल में डालकर लाल कपड़े से ढक कर लाओ।
और कुछ पल बाद गबरू एक थाल को लाल कपड़े से ढककर लाता है। शकील उस थाल को एक पत्थर पर रखता है, जहाँ से चाँद की चांदनी उस पर गिर रही थी।
बस अमावस्या तक का इंतज़ार करना है। जैसे ही इस चाँद की चांदनी ढली, उस दरिया के लोगों की भी चांदनी ढल जाएगी। <laughs>
रहने दे बबरू बेटा, तुझसे ना हो पाएगा। बड़ा आया विलनगिरी करने वाला पिद्दू।
ईना मीना mermaid लैंड में प्रवेश कर चुकी थी। दोनों गुनगुनाती, अनजान बनती हुई लहरा रही थी। ये लेजी लेजी लम्हे ये लेजी लेजी लम्हे। बीते सरक सरक के देखो ये लेजी लम्हे, बल्कि है भारी भारी ये लेजी लम्हे। <laughs> मज़ा आ गया ना मीना? हाँ मीना, अब देख तो इस दुनिया में सबसे सुंदर अब मैं ही हूँ। एक मिनट, क्या बोलूँ? सबसे सुंदर मैं हूँ? तू नहीं तो दूसरे नंबर पर आती है, मैं पहले नंबर पे। नहीं, पहले नंबर पर मैं आती हूँ। और ईना मीना आपस में ही भिड़ने लगती हैं। ईना मीना, इधर आओ दोनों। ईना मीना मरियम की आवाज़ सुनकर सकपका कर वहाँ जाती हैं। जी रानी साहिबा, जी बोलिए। वो रानी साहिबा, हम तो बस बात कर रहे थे, कुछ छिपा नहीं रहे थे। तभी ईना उसे लात मारती है। छिपा रहे हो? क्या बोल रही हो? ये सब छोड़ो, मैं तो पूछ रही थी कि अकीरा कहाँ है। तभी ईना मीना एक दूसरे का चेहरा देखती हैं। रानी मरियम, हम भी यही पूछने आपके पास आ रहे थे कि अकीरा कहाँ है, दिखाई नहीं दी बहुत देर से। ईना मन ही मन खुश हो रही थी। बिना बटन वो अंदर आएगी कैसे? <laughs> और वहाँ पर रहेगी कैसे बेचारी अकीरा?
मरियम को अकीरा की चिंता हो रही थी, तभी ईना अगली चाल चलती है। हाँ याद आया, कल वो कह तो रही थी कि मरियम माँ बड़ा डांटती है तो वो लुबीना माँ के पास जाऊँगी। ये सुनते ही मरियम उदास होकर अपने कमरे में चली जाती है। अकीरा तो पृथ्वी पर है ना, तो रानी को ये ना बोलकर तूने लुबीना का नाम क्यों ले लिया? <laughs> यही तो मजा करना होता है लड़की। अब अगर रानी मरियम अकीरा को ढूँढने चली जाती तो वो तो फिर से आ जाती ना हमारी छाती पर। अब रानी को लगेगा कि वो तो पास ही में कहीं है, तो उसे ढूंढेगी भी नहीं। वाह मेरी शातिर जल शकुनी, वाह वाह। <laughs> मरियम उदास से कमरे में आईने के सामने बैठी बाल बना रही थी। तभी वह ड्रेसिंग पर उल्टी रखी एक तस्वीर को उठाती है, जिसमें मरियम के साथ एक और सुंदर सी Jalpari थी। तस्वीर में दोनों बड़ी खुश लग रही थी। तभी मरियम की आंख से आंसू छलक कर नीचे गिरता है और एक मछली उसे पी ले। सागर और अकीरा किनारे से दूर आते हैं। तभी सागर देखता है कि अकीरा को बचाने की जल्दबाजी में उसने तो अपना कांच यूं ही फेंक दिए थे और वो सब टूट गए हैं। ये देख सागर मायूस होकर बैठ जाता है।
मेरी तो सारी कमाई चली गई, अब कल मेले में क्या लगाऊंगा मैं? मेरे बापू पैसा पैसा करके मेरी जान ले लेंगे, सब खत्म हो गया।
अकीरा सागर को उदास देखकर कहती है, सागर, सागर, मेरे पास तो इसे पूरा करने के लिए भी कुछ नहीं है। मैं तो खुद अपने घर से भटक गई हूँ। मैं इस नुकसान के लिए माफी मांगती हूँ, पर तुम चाहो तो मुझे सजा देकर अपना गुस्सा निकाल लो। सागर अकीरा के बोलते होठों को देखता है।
सजा दूंगा तो यही कहूंगा कि तुम उम्र भर बस यूं ही मुझसे बोलती रहो हुस्न परी, पर तन देखकर जिंदगी नहीं गुजरती। होश में आ सागर, होश में आ। जब तक इस लड़की का मन नहीं पता होगा तब तक मैं इसके लिए कुछ महसूस नहीं करने वाला। मगर मन कैसे पता करूं?
और तभी सागर को आइडिया आता है।
हाँ, नुकसान तो भरना होगा, पर उसके लिए तुमको एक काम करना होगा।
काम? पर मुझे तो कुछ भी नहीं आता है।
सुनो तो पहले, तुमको मेरे साथ मेरे घर चलकर वहाँ काम में माँ की मदद करनी होगी और बदले में तुमको रोटी, कपड़ा और रहने को छत मिलेगी।
ये सुन अकीरा हैरान थी। काम? मगर मेरी माँ ने मुझे कभी कोई काम नहीं कराया, तो मैं क्या करूंगी? मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा सागर।
अब ज्यादा सोचोगी तो मैं यहीं भूख से मर जाऊंगा।
भूख तो मुझे भी लगी है। अच्छा ठीक है, और तब तक मैं इंसानी दुनिया में सुरक्षित रहकर मेरा बटन भी ढूंढ लूंगी।
आ चलो अब घर चले।
सागर अकीरा को लेकर घर जाता है।
माँ, माँ देखो मैं क्या लाया हूँ।
क्या है? कौन सा आज मगरमच्छ ले आया? क्या जो रोज इतना शोर मचा रहा है? तभी सुरीली पलटकर अकीरा को देखती है और बस देखती ही रह जाती है। हे भगवान, Jalpari, ये तो Jalpari है। तू घर में Jalpari को उठा लाया क्या? अकीरा ये सुन सकपका गई थी। उसके शांत चेहरे को फिर से चिंता ने घेर लिया था। ये इनको मेरा सच कैसे पता है? द्वार सिपाही ने कहा था कि अगर किसी भी इंसान को मेरे सच का पता चल गया तो मैं पत्थर में बदल जाऊंगी। अकीरा डरकर आंखें बंद कर कर खड़ी थी और सुरीली अकीरा को घूरते हुए उसके नजदीक आ रही थी। जैसे ही सुरीली अकीरा के सामने आकर खड़ी होती है, अकीरा को अपने पाँव में ऐंठन महसूस होने लगती है। अब देखिए, क्या अकीरा अपने आप को बचा पाएगी? क्या होगा आगे? Jalpari का अंजाम।
आ, आप कौन है?
तो, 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 तो तुम हकला क्यों रही हो? ये तो मेरी माँ है।
तेरे तो कान खींचूँगी। इतनी सुंदर परी जैसी लड़की तुझे कहाँ से मिल गई? खुद तो तू केकड़े जैसा है और ये तेरे जाल में फंसी कैसे? अकीरा आँखें फाड़ फाड़ कर दोनों माँ बेटे को देख रही थी। ये आप दोनों क्या बातें कर रहे हो? और आप मुझे कैसे जानते हो कि मैं कौन हूँ? जानना क्या है? तेरी नर्म काया देखकर ही लग रहा है कि तू उस बस्ती की तो नहीं है, किसी अमीर बस्ती की है, इसलिए तो बोली है जलपरी कहाँ से मिली। और ये सुन अकीरा समझ जाती है कि सुरीली बस उसके रूप की तारीफ़ में ऐसा बोल रही थी। उसका शरीर सामान्य होता है और मुँह से राहत की सांस निकलती है। उफ, बच गई।
बच गए? अभी कहाँ बच गए? अभी तो शुरू होगा। माँ, इन मैडम को मेरी दुकान का नुकसान भरना था और रहने को उनके पास जगह नहीं थी। वैसे भी बापू तो गए दरिया पार, तो मैं मैडम को यहाँ ले आया। कैसा लगा ब्रो?
यो ब्रो, अच्छा किया। सुरीली हाथों से इशारे करती है जो अकीरा भी कॉपी करने की कोशिश करती है। <laughs> ये आप दोनों कैसे इशारे करते हैं? कैसी बातें करते हैं? ऐसे लग ही नहीं रहा कि आप इनकी माँ है। लग रहा है जैसे सखी हो, इनकी दोस्त हो। आपके यहाँ क्या सब ऐसे ही बात करते हैं? <laughs> सच बोला तू, इसे घर लाकर तूने अच्छा काम किया है। बिटिया माँ सखी नहीं बनेगी तो और कौन बनेगा, बता। पर मरियम माँ ने तो कभी मुझसे ऐसी बात नहीं की। वो तो हर वक्त डांटती रहती थी। कभी लगता ही नहीं था कि मैं रानी नहीं, एक माँ से बात कर रही हूँ। ओ लड़की क्या सोच रही है? वैसे इसका नाम क्या है? या जलपरी ही बुलाऊं? वो मैं आ, वो मैं आ...
माँ, यह है छमक छल्लो, पर मैडम इतना बड़ा नाम लेने में तो तकलीफ़ होगी। हम आपको छमिया या छल्लो बुलाएँगे।
हम्म चल बेटिया मेरे साथ चल। सागर अकीरा को अपने घर में देख खुश हो रहा था। तभी सुरीली बगल से आकर उसका कान खींचती है। नालायक, मैं क्या समझ नहीं रही थी? माँ का बहाना लेकर तू इस लड़की को खुद के लिए लाया है। अब क्या ताड़ ताड़ कर ही खुश होगा या अपनी माँ से भी बताएगा कि ये सारा माजरा क्या है? सागर सुरीली को पूरी बात बताता है। हम्म, पर इतनी कोमल लड़की से काम करवाते हुए मुझे दुख तो होगा, और अगर ना करवाया तो इसे लगेगा कि हम इसे किसी और वजह से यहाँ रख रहे हैं। सुरीली अकीरा को किचन में ले जाती है और गैस चूल्हे के सामने खड़ा करती है। वो माँ जी, मैंने कभी काम नहीं किया। कोई बात नहीं बेटा, हम चाय से शुरू करेंगे। चल गैस चालू कर। गैस किसे कह रही है ये माता? मैं तो जानती तक नहीं हूँ। देखती हूँ यहाँ रखे सामान में क्या चालू हो सकता है। और अकीरा सामने रखी मिक्सी का बटन देख मुस्कुराती है। मिक्सी का ढक्कन खुला था जिसमें सुरीली तीखी चटनी बना रही थी। जैसे ही अकीरा मिक्सी का बटन दबाती है, सारी चटनी अकीरा के मुंह पर आ गिरती है। अरे नहीं! आई माँ, आई आई, बहुत जल रहा है। कोई मुझे जलमग्न कर दो, कोई समुद्र में छपा कर आओ। अरे बचाओ, सिपाहियों, दासियों, सखियों, अरे कोई तो आओ। आह माँ, सागर और सुरीली खड़े खड़े अकीरा की बातें सुनकर आश्चर्य कर रहे थे।
माँ ये ऐसे क्यों बोल रही है जैसे किसी रियासत से आई हो? सिपाहियों, दासियों, जरा सी मिर्ची ही तो गई है। बाबा तुम ठीक हो जाओगी।
बेटा, मिर्ची, अरे देख क्या रहा है, उसके मुँह पर पानी फेंक दे।
पानी? हाँ पानी। रुको छमिया, मैं पानी देता हूँ। छमिया बस एक मिनट। ओफो, ये बाल्टी कहाँ रखी है? चमक चलो बस अभी लाया पानी।
बस करो, मुझे बार बार कभी छमिया कभी छमक छलो बुलाना। मेरा नाम अकीरा है और बस अब अकीरा ही बुलाओ, जल्दी पानी लाओ। <laughs> सागर मटका उठाकर अकीरा के ऊपर गिरा देता है।
लो, कर दिया आपको जलमग्न मैडम।
अकीरा पानी गिरने से इधर उधर होती है और उसका पाँव फिसल जाता है। तभी सागर उसे थाम लेता है और अकीरा आहिस्ता से अपनी आँखें खोलती है।
क्या कहा? अकीरा, यानी कि सबसे सुंदर। नाम भी एकदम खुद जैसा है, अलग और सुंदर।
मैं वो मैं वो जाकर नहा आती हूँ। अजीब लड़की है, मटका भर पानी तो उड़ेल लिया, और क्या नहाएगी? और ये चूल्हा चालू करने को कहा था तो इसने मिक्सी क्यों चला दी?
पगली लगती है माँ, चल तू ही बना दे खाना, भूख लग रही है।
और सागर वहाँ से चला जाता है। तभी अकीरा के बाथरूम से चीखने की आवाज़ आती है। सागर, माँ जी, आफत हो गई।
अरे क्या हुआ, चीख क्यों रही हो?
वो आपके बाथरूम में बारिश होती है, मैं तो नहाने से पहले ही फिर से भीग गई।
मैं अंदर आकर देखूँ?
हाँ आइए। सागर अंदर जाकर देखता है तो सबसे पहले अकीरा की ओर देखकर हंसता है। सुरीली भी उसे देख हंसती है। अकीरा ने सागर की शर्ट पहनी हुई थी। वो मेरे कपड़े भीग गए थे और कोई वस्त्र नहीं थे तो मैंने यही पहन लिया। मुझे छोड़ो, तुम ये बारिश देखो। सागर देखता है तो अकीरा ने शावर चालू किया हुआ था।
धत पगली, ये तो शावर है, तुमने नल की जगह शावर चालू कर दिया, पर तुमने ऐसे क्यों चीखा जैसे कोई अजीब चीज़ देखी हो? शावर तो देखा होगा मैडम। माँ चल, हमने तो अभी लगवाया है ये, पर अमीरों के यहाँ तो कब के ही लगे हुए होंगे।
<laughs> पगली कहीं की। चलो तुम दोनों आओ, मैं खाना लगाती हूँ। सुरीली चली जाती है। अकीरा अब भी शावर को ही घूर रही थी। वो आप सबके यहाँ इस किस्म के यंत्रों से नहाया जाता है, मतलब जब चाहो तब बारिश जैसा आनंद ले लो।
यंत्र? <laughs> हाँ, वैसे देवी, आपके यहाँ किस यंत्र से नहाते हैं?
हमारे यहाँ तो यंत्रों से नहीं, बस वस्त्र निकालकर मारो डुबकी तरनताल में और हो गया स्नान।
किसमें डुबकी? तरनताल? मैडम पहली चीज, सीधे वस्त्र निकालकर डूबोगे तो तुम्हारे पास के लड़के देख लेंगे ना तुम्हें।
छी छी, हमारे यहाँ के लोगों में बेहद लज्जा है। वो किसी भी लड़की को गलत नजर से नहीं देखते। वैसे भी लड़के और लड़कियों की जगह अलग अलग होती है।
अच्छा जी, और अगर बारिश में नहाने का मन करे तो? पगली कहेगी। आओ, माँ बुला रही है।
ये सुन अकीरा कुछ नहीं बोलती और सागर वहाँ से चला जाता है। अकीरा की आँखें नम थी। बारिश, हम जलपरियों की ज़िंदगी दिखने में जितनी हसीन लगती है, उतनी है नहीं सागर। हम लोग सामान्य तक सूरज की किरण के लिए तरस जाते हैं। बारिश की बूंदें हमारे तन को छू नहीं सकती। हम बस समुद्र पर बनती तरंगे देख खुश हो जाते हैं, क्योंकि अगर ये सब देखने ऊपर आए तो इंसान हमको पकड़ लेंगे। काश मैं भी तुम्हारी जैसी ज़िंदगी जी सकती। शकील को समुद्र के अंदर हलचल सुनाई देती है और वह खंडर से बाहर आता है तो उसे दूर एक नाव आती नज़र आती है, जिसमें से गणपत और भीमा दोनों उतरते हैं। गणपत शकील से हाथ मिलाकर खुश, बड़ा खुश होता है।
और शकील भाई, काम धाम में कुछ बढ़ोतरी हुई या नहीं? काम बड़ा मंदा चल रहा है गणपत भाई, लेकिन एक सोने की मछली हाथ लगी है। देखते हैं अब वो अंडा देना कब शुरू कर। शाबाश शकील भाई, आपके काम पर मुझे पूरा भरोसा है।
भीमा लहराता हुआ गबरू बबरू के पास जाता है।
अरे शकील भाई, ये थारे बालक तो बहुत क्यूट सा, कौन सी क्लास में पढ़ा सही है? हे यू गवार आदमी, हम मालिक के बालक नहीं उनके सेवक हैं, समझे? अरे गणपत भाई, आपके नौकर को तो कुछ भी नहीं पता। <laughs> एक मिनट तो थम, दोनों बालक ना आदमी सो है सच में। <laughs> अच्छा ये समझा मैं, थम असल में बौने सो, टिम्बकटू टापू का बौन लोग। <laughs>
और भीमा गबरू बबरू का मज़ाक बनाते हुए ज़मीन पर लोटपोट होकर हंसने लगता है। ये देख गबरू बबरू को गुस्सा आता है और वो भीमा के ऊपर चढ़कर अपने छोटे छोटे हाथों से उसको मारने लगते हैं।
<laughs> अरे इस तरह ना करते, हँसी के मारे मारी सूसू निकल जानी। हट जाओ रे बालको, हट जाओ।
गणपत और शकील उनको देखकर हंस रहे थे।
वैसे तुम अचानक यहाँ कैसे? वो इस बार मैं परिवार को झूठ बोलकर थोड़े ज़्यादा दिन के लिए आया हूँ। पता चला है शिकार इस बार काफ़ी मोटा है, दोनों भाई साथ मिलकर करेंगे।
आखिर शकील और गणपत किस साजिश को अंजाम देने जा रहे थे। बेचारे अकीरा तो जानती तक नहीं थी कि वह किस माया के बीच आकर खड़ी है। क्या सागर और सुरीली भी किसी साजिश के साथ मिले हुए थे? ईना मीना अपने कमरे में जाती हैं। चल अब दी फटाफट वो चीज, उसे संभाल कर रख देती हूँ और फिर सुबह देखते हैं आगे क्या करना है। क्या चीज? अरे पागल लड़की, वही चीज ना जो मैंने तुझे मेले में लाने को कही थी, अकीरा से चुरा के। ओ हाँ, वो बटन अभी देती हूँ। मीना थैली से बटन निकालकर ईना के हाथों में रखती है, जो जादुई नहीं बल्कि एक सोने का बटन था। ये क्या है मीना? मैंने तो अकीरा का जादुई बटन चुराने को बोला था ना, जिससे वो वापस इस दुनिया में प्रवेश ही नहीं कर सकेगी। अच्छा वो वो तो जब मैं चुराने गई तब तक तो उसके पास वो बटन था ही नहीं, तो मैं उसकी ड्रेस पर लगा ये सुनहरा बटन तोड़ लाई। ये भी तो अच्छा है ना ईना? देखो तो ये रानी मरियम ने दिया था उसे, पर अब मैं लगाऊँगी। हाँ बढ़िया अकीरा, रानी की बेटी। ईना मीना की बात सुनकर अपना माथा पीट लेती है। मीना, अगर तूने अकीरा का बटन नहीं चुराया तो फिर अब तक वो यहाँ वापस क्यों नहीं आई? कहीं सब गड़बड़ तो नहीं हो गई? यार ईना, मुझे तो यार बहुत घबराहट हो रही है। अगर मरियम रानी को पता चल गया ना तो वो हमको यहाँ से बाहर फेंक देगी और हम दोनों कहीं जलपरी बनकर नहीं रह सकेंगे।
ईना कुछ करना कुछ करना ईना, मुझे बहुत डर लग रहा है। किस चीज़ का डर लग रहा है तुमको मीना? ईना मीना को चुप रहने का इशारा करती है। कुछ नहीं रानी मरियम, वो तो बस मीना कह रही थी कि जमाना इतना खराब हो रहा है और इंसान कहीं भी हमला कर रहे हैं। ऐसे में जलपरियों का डरना ज़रूरी है। नहीं बच्चों, डरो मत। ये मेरा बनाया घोंसला है और जब तक मैं हूँ, मेरे सभी बच्चों पर कोई आँच नहीं आने दूँगी। बस पता नहीं अकीरा को लेकर मन घबरा रहा है। देखती हूँ वो कहाँ है। मरियम तैरते हुए बहुत दूर निकल जाती है और तभी उसे पानी के अंदर एक दीवार नज़र आती है। वह वहाँ रुकती है और पलटने लगती है। नहीं, मुझे रुकना ही होगा। मैं यहाँ मेरी बच्ची के लिए आई हूँ। मरियम दीवार पर हाथ रखती है और उसे आर पार निकल जाती है। उस पार भी जलपरी की ही दुनिया थी, एकदम वैसी ही रंगीन। मरियम के आते ही सब जलपरियों में सनसनी मच जाती है। तभी जलपरी सोनिया अंदर जाती है, जहाँ कांच के सामने एक जलपरी तैयार हो रही थी, जिसकी ड्रेसिंग पर वैसी ही तस्वीर रखी थी जैसे मरियम के पर। रानी लुबीना, रानी मरियम आई है। लुबीना के हाथ वहीं रुक जाते हैं और वो उठ खड़ी होती है। अकीरा सुरीली के हाथ का खाना चट कर जाती है। माँ, एकदम लजीज, बहुत लजीज खाना है। आपको तो इस कुटिया में नहीं, किसी महल के शाही भोज को चलाना चाहिए। वाह!
वाह, जैसा नाम वैसी बातें। शोभनीय है शोभनीय। महल, शाही भोज, दासियाँ। राजकुमारी जी, आपकी आज्ञा हो तो हम थोड़ा और भात ले लें। कहीं ऐसा ना हो हम चावल लेने के लिए हाथ बढ़ाएँ और आपके सिपाही हम पर तीर चला दें। ये कहकर कि ये भोजन शाही है, तूने छुआ कैसे तुच्छ?
अकीरा सागर के मज़ाक से बुरा मान जाती है। मेरी यहाँ रहकर तुम्हारी ऐसी बेवकूफ़ी भरी बातों को सहने की मजबूरी है लड़की। मुझे मेरा बटन जल्द से जल्द ढूंढना है और इसलिए सब सह रही हूँ, वरना तो अकीरा उठकर जाते हुए गणपत और सागर के साथ लगी तस्वीर देखती है और उसके हाथ से बर्तन ज़मीन पर गिर जाते हैं। ये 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 कौन? आखिर क्या है गणपत और अकीरा के बीच की घटना? और अकीरा अपना बटन जहाँ ढूंढ रही है, क्या वो सही जगह है भी या नहीं? स, स, सागर ये ये कौन है?
यही तो है मेरे बापू, मिस्टर हिटलर चंद। अच्छा हुआ ये यहाँ नहीं है, वरना पचास बात तुमको सुनाते और सौ ताने मुझे।
क, क, कहाँ गए हैं ये?
कह रहे थे कि समुद्र के बीच में कोई मोटी मछली पकड़ने गए हैं। अब मुझे ज़्यादा रुचि नहीं है मैडम, तो मैं क्या जानूं, पर तुमको क्या हुआ?
अकीरा अकीरा क्या हुआ तुझे? कहाँ खो गई हो? बोलो। नहीं नहीं कुछ नहीं। अकीरा वहाँ से चली जाती है और सुरीली सागर को घूर कर देखती है। तभी उसके पास फ़ोन आता है और सुरीली भी वहाँ से चली जाती है। हेलो हाँ वो यही है इधर घर में ही। हम्म अच्छा ठीक है मैं समझ गई। वह फ़ोन रखकर मुस्कुराती है। लुबीना मरियम का नाम सुनते ही सब कुछ वहीं छोड़कर अपने कक्ष से बाहर आती है तो उसे दूर खड़ी मरियम दिखती है। लुबीना मरियम के पास जाने लगती है कि तभी मरियम अपनी पावर फेंक कर दोनों के बीच एक जादुई पर्दा कर देती है। खबरदार जो इससे आगे बढ़ी तो। आज परसों बाद मेरी और आई हो, गले भी नहीं लगोगी।
अरे तुझ जैसी औरतें गले लगाती नहीं, गले पड़ती हैं, समझी? मरियम, मगर मैं तो प्यार बांटना चाहती हूँ। तुम हमेशा नफरत के अंदाज में क्यों रहती हो? लुबीना की आँखें मरियम का क्रोध देखकर नम थी। तभी लुबीना के पास उसका पति शाहीन आकर उसे संभालता है।
लुबीना, तुम ठीक तो हो ना? मरियम, तुम तुम आज यहाँ?
हाँ, दिख रहा है। प्यार बांटना कितने अच्छे से आया है तुझको। खैर, मैं यहाँ तेरे क्या गुण हैं वो देखने नहीं आई। मैं अकीरा को लेने आई हूँ। सुबह से उसे देखा नहीं। मन बड़ा बेचैन है। अकीरा को बाहर भेज दे। लुबीना ये सुनकर शाहीन की ओर देखती है। रुकिए रानी मरियम, अकीरा तो यहाँ है ही नहीं। आपको शायद गलत खबर हुई है। लुबीना की दासियाँ भी उसकी ही बोली बोलती हैं। जैसी रानी वैसी लड़कियाँ। हाँ मरियम, सोनिया कोई दासी नहीं, वो हमारे परिवार का हिस्सा है और वह सच कह रही है। अगर अकीरा यहाँ आती तो मुझको ज़रूर पता रहता, पर वो यहाँ नहीं है। झूठ मत बोल लुबीना, मैं जानती हूँ कि अकीरा बचपन से आज तक यहाँ छिप छिप कर आया करती है, क्योंकि वो तुझको बहुत मानती है। मैं कभी तुम दोनों के बीच नहीं आई, लेकिन आज एक रानी नहीं, माँ का दिल बेचैन है अपनी बेटे के लिए, और वो खेमे में अपने दोस्तों से यही कहकर आई है कि वो लुबीना माँ के वहाँ जा रही है।
मगर मरियम बच्ची यहाँ आई ही नहीं।
तुम बीच में नहीं बोलोगे। लुबीना भी शाहीन को चुप करा देती है। मरियम, मेरा विश्वास करो, अकीरा मेरे यहाँ नहीं आई है। तुम चाहो तो मैं सोनिया की कसम खा सकती हूँ। सोनिया शाहीन लुबीना की बेटी थी। जब वह उसकी कसम खाती है तो मरियम को विश्वास हो जाता है कि अकीरा इस खेमे में नहीं आई है। अगर वो यहाँ नहीं आई तो मेरी बच्ची आखिर गई कहाँ? मरियम के हाथ पाँव घबराहट से फूल गए थे। पानी में भी उसे ठंडे पसीने छूट रहे थे। मेरी बच्ची, मेरी बच्ची। और मरियम लौटने लगती है। उसे घबराता देख शाहीन उसके पीछे जाता है तो लुबीना उसे रोक देती है। तुम उसकी मदद करने जाओगे और मामला और बिगड़ जाएगा। रुक जाओ शाहीन। अगर अकीरा वहाँ भी नहीं है और अकीरा यहाँ भी नहीं है तो वो कहीं पराग के पास तो नहीं चली गई? ये सोच सोनिया तैरते हुए कहीं निकल जाती है। उधर मरियम अपने खेमे में वापस लौटती है और फिर अकीरा को हर जगह ढूंढती है। तभी उसे मीना दिखाई देती है। मीना के कपड़ों पर वही सोने का बटन लगा था। मीना, इधर आना। ये बटन तुम्हारे पास क्या कर रहा है? वो वो रानी मरियम, अब मुझे वो मुझे अकीरा ने तोहफे में दिया था तो मैंने लगा लिया। झूठ बोल रही हो तुम, समझी? अकीरा अपनी माँ का दिया हुआ तोहफा कभी किसी को नहीं देगी। मरियम की डांट पड़ती ही मीना डर कर सारा सच उगल देती है। रानी मरियम, हम तो बस मज़ाक कर रहे थे। अकीरा पृथ्वी पर इंसानों के बीच ही रह गई और हम दोनों यहाँ आ गए। ये सुनकर मरियम का दिमाग खराब हो जाता है और उसका गुस्सा समुद्र को फाड़ने वाला ही था, मगर बाकी जलपरियाँ सब मरियम को जैसे तैसे शांत करती हैं। ईना को भी पता चल गया था कि अब बात सामने आ गई है। ईना मीना दोनों मरियम के कदमों में गिरकर माफ़ी मांगती हैं।
रानी, हमें माफ़ कर दो। हम सखियाँ तो बस थोड़ा सा आनंद लेना चाह रही थी। हमें क्या पता था कि अकीरा इतना समय के लिए बाहर रह जाएगी। हाँ रानी मरियम, हम तो बस उसे दो चार दिन बाहर तड़पता देखना चाहते थे। पर देखो, अभी तो एक ही दिन हुआ है, हमको उसी में समझ आ गया। मीना मुँह खोलते ही और सच पक देती है और ये जान मरियम दोनों को उठाकर जेल में फिकवा देती है। मैं पहले मेरी बेटी को वापस ले आऊँ, उसके बाद ही तुम दोनों की सजा तुमको मिलेगी। तब तक यहाँ रहने का आनंद लो। तेरी वजह से मैं भी मारी गई। जब बोलती है गलत ही बोलती है। Jalpari नहीं तुझे तो खच्चर होना चाहिए था। हाँ। मरियम तैयार होकर जैसे ही द्वार सिपाही के पास आती है, वैसे ही द्वार सिपाही उसे रोक देता है। रानी, बाहर ज्वार भाटा आने के कारण जल से बाहर जाना संभव नहीं है। खतरे की लाल चेतावनी पूरे खेमे में दे दी गई है और आने वाले दस दिन के लिए खेमे के चारों ओर से बंद कर दिया जाएगा, जिससे ना कोई खतरा बाहर से अंदर जा सकता है, ना अंदर से कोई खतरे में जा सकता है। मगर मेरी बच्ची अकीरा वहाँ गई हुई है। मुझे जाने दो, मुझे ज्वार प्रताप की कोई चिंता नहीं है, लेकिन मैं द्वार नहीं खोल सकती हूँ। अकीरा अपनी मर्ज़ी से इंसानी दुनिया में गई है तो परिणाम भी उसे ही भुगतना होगा। मगर एक एक के लिए मैं बाकी जलपरियों की ज़िंदगी खतरे में नहीं डाल सकती। ये मेरे सिपाही हैं। यह इनके धर्म के बिल्कुल खिलाफ है। मरियम उदास होकर लौट आती है। मेरी बच्ची अकीरा, दस दिन इंसानी दुनिया में कैसे होगी? मैं तो उसकी चिंता में डूब ही जाऊँगी। अकीरा तो ठीक है ना? अकीरा को भीगने से बुखार हो गया था और वो नींद में ही तपते हुए बड़बड़ा रही थी। तभी सुरीली ने आकर उसके माथे पर गर्म पट्टी रखी और उसके पाँव को गीले कपड़े से पोंछने लगी। आह, माँ माँ, कितनी गर्मी है यहाँ। अकीरा ठंडा कपड़ा लगते ही हड़बड़ा कर उठती है तो देखती है सुरीली और सागर दोनों अकीरा को गीली पट्टी कर रहे थे। सुरीली पाँव को साफ़ कर रही है। माँ जी, ये आप मेरे पाँव कैसे छू सकती हैं? नहीं नहीं, हटिए, और इससे क्या होगा?
तुमको जो बुखार है वो कम हो जाएगा।
बुखार? बुखार क्या होता है? जलपरियों को जल में बुखार जुकाम जैसी बीमारियाँ नहीं होती थी, लेकिन जादुई काढ़े को पीकर तो अकीरा आधी इंसान जब बन ही गई थी तो उसे बीमारियाँ भी तोहफे में ही मिल गई। सागर बेटा, ये लड़की जहाँ से भी आई है मुझको वहीं ले चल, क्योंकि जहाँ बुखार नहीं पहुँचा आज तक, वहाँ कोरोना तो क्या ही पहुँचा होगा। चल बेटी, तेरी एरिया का पिन कोड तो बता दे फटाफट। आप दोनों की आधी बातें मैं समझ ही नहीं पाती हूँ, मगर माँ जी, आप मेरे पाँव मत पड़िए, मेरा औहदा आपकी उम्र से ज़्यादा नहीं है। हट पगली, मैं कोई पाँव थोड़ी पड़ रही हूँ क्या? मैं तो बीमार की सेवा कर रही हूँ। यहाँ बिन माँ की बच्ची है, मैं नहीं करूँगी तो और कौन करेगा? इसे सेवा कहते हैं लाली, सेवा। सेवा? तो माँ क्या अपने बच्चों के पाँव छू लेती है? और फिर आप तो इस घर की मालकिन है ना, यानी यहाँ की रानी, फिर भी आप ऐसे पाँव छू सकती हैं? और क्या यहाँ सभी एक दूसरे के पाँव की सेवा कर सकते हैं? दासियों की ज़रूरत?
ज़रूरत तो होती है राजकुमारी जी, मगर हम ठहरे गरीब, अब हम ही राजा, हम ही नौकर हैं, समझे?
और माँ के लिए औलाद को प्यार करने से बड़ा कोई धर्म नहीं। ये सेवा भी मेरा प्यार ही है बेटा।
अकीरा अपने और मरियम की बात याद करती है। अकीरा को एक बार चोट लगती है और उसके पाँव से खून बह रहा था। तब मरियम ने आकर उसके पाँव पर मलहम लगाना शुरू किया था। माँ, तुम्हारी छूने भर से ही दर्द कम हो रहा है। लेकिन रानी मरियम को दूसरा पाँव छूता देख सब जलपरियाँ खूब हंसती हैं और दोनों का मज़ाक बनाती हैं। अरे अरे देखो, रानी की बेटी होने का फ़ायदा। खेमे की रानी ही ताजी बन जाती है। मरियम के भी कानों में बात आती है और वह शर्म के मारे अकीरा का पाँव झटक देती है। अकीरा, अब तुम बड़ी हो चुकी हो, अपना ध्यान खुद रखना चाहिए। माँ कहाँ तक पीछे पीछे चलेगी? मरियम बेरुखी से वहाँ से चली जाती है और अकीरा को ठेस पहुँचती है। शुक्रिया सुरीली माँ जी, पर अब मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं है। चलिए, मुझे घर का काम भी करना है। अकीरा वहाँ से उठकर चली जाती है और सागर और सुरीली पैसे कमाने निकल पड़ते हैं। तभी पीछे से उनकी पड़ोसन हेमा घर में आती है। अरे सुरीली, तेरा न्योता है शाम चार बजे का, भजन मंडली का। आ जाना, सुन रही है ना? अरे बाहर तो आ जरा। और अंदर अकीरा अपना हाथ पोंछते हुए बाहर निकलती है। जी, वो तो घर नहीं है, मगर मैं आपका संदेशा उनको दे दूँगी। बाप रे, ऐसी सुंदर छोरी अपने मोहल्ले में। छोरी, तू किन के है? तुझे पहले तो नहीं देखा। सागर की बहन बहन है क्या? जी मैं, मुझे यहाँ सागर द्वारा काम के लिए लाया गया है। ओहो, तू इनकी नौकरानी है? बाप रे, तो मोदी इन अच्छे दिनों की बात कह रहा था जहाँ अप्सरा जैसी नौकरानी रखी जा रही है। शायद अच्छे दिन तो केवल सुरीली के ही आए हैं। छोरी, तू भी आना चार बजे, नाच गाना होगा। जी जरूर, मगर ये नौकरानी क्या होता है? जो घर का सारा काम करे वही नौकरानी। तो क्या सुरीली माँ जी भी नौकरानी हुई? <laughs> देखा जाए तो अपने यहाँ हर औरत जो घर चलाती है उसे सब नौकरानी ही समझते हैं। हेमा, जरा अखबार पकड़ा। हेमा काकी नाश्ता बना दो। हेमा ताई कपड़े ला दो। हेमा हेमा हेमा। काम इतना हो जाता है कि फीलिंग तो नौकरानी वाली ही होती है, पर फिर भी जिसको घर में पैसे के बदले काम पर रखे वो होती है नौकरानी। तो आपको भी पैसे मिलते हैं? <laughs> छोरी, तेरे सवाल भी तेरी तरह अतरंगी है। हम औरतें तो वो नौकरानी हैं जो घर भी संवारे, घर भी चलाएँ, वो भी केवल मुफ़्त में। और बोनस मिलना हो तो कभी दो वक्त की इज़्ज़त मिल जाए वही बहुत है। पगार तो बहुत दूर की बात है। चल चलती हूँ, शाम को मिलती हूँ, और भी न्योते देने हैं। अकीरा हेमा की बातों पर गौर करती है। ओ, अब समझी मैं, यहाँ सब औरतें नौकरानी तो है मगर बिना तनख्वाह के। सुरीली और सागर जब लौट कर आते हैं तो अकीरा उनको चाय पानी देती है। वाह, तुम तो एक ही दिन में सीख गई हो। जी माँ जी, वो हेमा काकी आई थी और चार बजे का आनम लेके गई है, कुछ नाच गाना है ऐसा कह रही थी। ठीक है बेटिया, तू तो घर भी संभालने लग गई है। हम्म, ट्रेनिंग तो हो रही है इसकी। सागर क्या बोलता है, रख लें इसको यही।
माँ तुम भी ना।
हाँ माँ जी, और मैं भी जान गई हूँ कि मैं इस घर की क्या हूँ। नौकरानी। मैं यहाँ की नौकरानी हूँ और देखना आप दोनों में मैं सबसे अच्छी नौकरानी बनकर दिखाऊँगी। सुरीली और सागर माथा पीट लेते हैं। गणपत और शकील बबरू गबरू से समुद्र के किनारे ज़मीन में खुदाई करवा रहे थे।
मालिक मिल गया मिल गया।
अब देखना है ये कहानी कैसे अकीरा को उसकी दुनिया में वापस ले जाती है और कैसे सागर और अकीरा की दुनिया को एक करती है, केवल anim stories पर। Thanks for watching.